असलाम अलेकूम कैसे दोस्तों मेद करता हूं अच्छे सौंगे तो दोस्तों सौधी अरब में अपने इंडिया से पाकिस्तान से बंगलादेश से नेपाल से फिलिपीन से बहुत सारे ऐसे कंट्री हैं जो सौधी अरब में आते हैं अपने रोजी रोटी के लिए अपना काम करने के लिए काम करने के लिए तो सब अलग-अलग फिल्ड के काम करने के के लिए ल草ते सवर्दी अरभ में अ पनी रोटी के लिए आ लुट उपना घर परिवार चलने के लिए घर चलता है वह साथ में में जब वह आते हैं साथ में पहुंच слож जाते हैं तो सबसे पहले उंसे ये काम किया तो उसका पासपोर्ट आप कोई भी कफील नहीं रख सकता पहले था कि कफील लोग पासपोर्ट रख लेते थे और नहीं देते थे हलाकि यह बेवकूप ही है कि passport रख लिया जाता है जब कर लिया जाता है क्योंकि नया बंदा रहता है जो passport रख लो गया आप तो वो क्या कर पाएगा और passport लिये भी रहेगा तो वो क्या कर सकता है आप तो आ गया है आपके पास जब तक आप जो है उसको एक्जिक नहीं लगा तब तक वो तो सवधी अरब से बाहर जा भी नहीं सकता है फिर भी यह लोग पासपोर्ट को रख लेते हैं सबसे पहले सवधी अरभ पहुंचने के बाद इनका यही काम रहता है कि पासपोर्ट रख लेते हैं हलाकि पिछले कुछ साल से इस पर एक नियम बन गया कानून बन कि जो लोग passport रखेंगे company का आदमी हो या कफील का आदमी हो कफील हो कोई भी हो अगर passport जब्त करता है उनमें यह पताया गया था कि अगर इस तरीके का कफील या company कोई भी passport जब्त करता है तो यह human trafficking crime के अंतरगत आता है और यह गहर कानुनी है कि कोई भी passport नहीं रख सकता है हलाकि इस पर कुछ हजार रियाल का जुर्माना था और कुछ साल का जेल था पर अभी जो है एक नए अपडेट आया है सौधी अरब में कोई भी कफिल अपने कामगार का जो काम करने के लिए आया है उनके पास उनका पासपोर्ट अगर जब्त करता है पासपोर्ट बीजा και सब्ट कर रहे है तभी लेबर कोर्ट में यह सिकायते दर्ज हो रही है जो फीर से एक नया कानून अपडेट हुआ एस पर जिसमें जुर्माना और सजा इसमें बढ़हा दिया गया हैimal अभी इसमें दस लाक रियाल का जुर्माना यानि एक मिलियान डियाndra का जुर्माना है उस पर सब्सक्त करवाई करते हुए एक मिलियन रियाल का जुर्माना और वह 15 साल का जेल हो सकता है पिर आप सौधियरब में काम करने के लिए आ यहां का नधय का अधिकार डेता है कि आप अपना पास्पोर्ड homeless हाथ में ना दे और दूसरी अपडेट है जो यहां पर सब्सक्राइब में भुझ्रोग रहते हैं उनके साथ बहुत सारे बोगता प्तलोकी करते हैं वत्तली जी करते हैं तो उनके लिए एपडेट जारी किया गया है अधिकारियों द्वारा बताया गया है कि अगर किसी भी बुजुर्ग को बत्मीजी से प्रेस आया गया गया या उनके साथ सब्सक्राइब करते हुए एक साल कि सजा और 50,000,000 का जुर्माना लगा जाए गया तो हौल को समझ नहीं पाते हैं तो किसी भी बुजूर्ग के साथ बत्तमीजी ये बत्सलोकी करेंगे तो आपको बहुत भारी पड़ सकता है यह चीज की आप जरूर ध्यान दे हाला कि अधिकार्यों दोरा यह अपडेट में बताये गया है कि जो यहां पर बुजूर्ग है उनके अधिकार को पुरा ध्यान रखा जाए और उनके इजादत के बिना उनके पैसे को खर्ज ना किया जाए तो जाहिए सी बात है कि जो सौधी अरब में लोग रहे रहे हैं उनके लिए यह कानून बनाए गया है पर इसमें अजनभी भी चपेट में आ सकते हैं क्योंकि बाइं भी जा सकते हैं तो जो लोग भाई नए आ रहे हैं सौधी अरब तो वह जरूर ध्यान दे इन सब चीजों का कि किसी भी तरीके का बित्तमीजी यह बत्तुलू की ना होने पाए और अगली बात से करना चाहता हूं अपने इंडिया के से लेकर इंडिया में आजकल जान रहे गया और काफी सारा हंगावा मचा क्योंकि अभी ठंडी का मौसम और कोहिरा बहुत जादा पड़ रहा है तो इस वज़ा से दिल्ली में भी बहुत सारे फ्लाइट है रद कर दी गई बहुत सारे फ्लाइट है देरी से उड़ रही है तो टाइम टेवल सब डिस बैलेंस हो ग टी गया है मुंबई एयरपोर्ट जो गोवा से दिल्ली जा रहा था पर मौसम खराब होने वज़ा से उसे मुंबई कर दिया गया और मुंबई में उसे वुड़ने में काफी वक्त लग गया काफी देर से उड़ी तो उसके बीच में पैसेंजरों को उतारा गया नीचे और सारे पैसेंजर एयरपोर्ट पे ही मैदान पे ही जो है खाना वगारा खा रहे थे तो आप यह देख सकते तो पूल मिला कर मुंबई एयरपोर्ट रेलवेइश टेशन के जैसा माहौल बन गया जिसे रेलवेश टेशन पे लोग खाना खाते हैं जमीन में बैठ कर उसी तरीके स है यहां पर भी एयरपोर्ट पर खाना बैठ कर खा रहे थे मैदान पर यह सब हंगामा देखते हुए फॉलाइटों को देरी होते हुए या फॉलाइट के अंदर जो हंगामा हो रहा है यह सब देखते हुए डी जी सी ए ने एक नया बयान जारी किया है कि अगर कोई भी तकनीकी कारण से खराबी आती है कोई भी कारण से पैसेंजर को परेसानी होती है तो उसका information WhatsApp के जरीए पैसेंजर को जरूरी से जरूर देना है तो डीजी से ने एक C.A.R. जारी किया और कहा कि अगर कोई भी तरीके से फ्लाइट में डिले होती है देरी होती है या किसी भी तकनीकी खराबी के कारण फ्लाइट रद होती है या फ्लाइट में लेट होता है फ्लाइट देर से उड़ती है तो उसका information WhatsApp के जरीए पैसेंजर तक पहुंचाया जाए